Jai shree shyam दोस्तों, राधे राधे Radha Rukman Ki Rasoi me aap sabka बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं कान्हा जी के लिए स्पेशल मिठाई। जन्माष्टमी आने वाली है तो माखन मिश्री की मटकियाँ बना के तैयार करेंगे उनके लिए। बहुत ही सुंदर लगती है और बिना गैस जलाए ये मिठाई बन के तैयार होगी, झटपट से आप बना पाएंगे। तो इसके लिए देखिए मैंने पनीर ले लिया और मेरा एकदम ताज़ा पनीर है। आप चाहें तो ग्रेट कर लीजिए या हाथों से ही उसको इस तरह से आप क्रश कर लीजिए। मैं हाथों से ही उसको क्रश कर लूँगी इस तरह से। और आप चाहें ना यहाँ पर दूध का छेना निकाल कर वो भी ले सकते हैं, पर मैंने पनीर ही ले लिया है क्योंकि मैं बिना गैस जलाए आपको मिठाई बनाना बता रही हूँ। और कोई मिठाई बनाते हैं उसमें भी हमें घंटों का टाइम लग जाता है, तो इस मिठाई को भी आप बना लीजिए इस बार कान्हा जी के लिए। बहुत ही बढ़िया बनती है और भोग लगाने में आपको इतना अच्छा लगेगा ना, आपके हाथों से बनाई हुई मिठाई है, इस तरह से मटकी की डिज़ाइन में बहुत अच्छी लगने वाली है। तीन चार चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है मिल्क पाउडर और मिठास के लिए मैंने मिश्री का यूज़ किया है। थोड़ी सी मिश्री डाल दी है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा आप। आप चाहें तो यहाँ पर चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं, पर कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो मैंने मिश्री का यूज़ किया है। और देखिए अब जितने आपको मटकियाँ बनानी है उतने गोले आप पहले बनाकर रख दीजिए अलग से इस तरह से। तो मैंने ये बना के रख दिए, मुझे तीन मटकी बनानी है तो तीन मोटे गोले बना दिए। बचे हुए में फिर से मैं थोड़ा सा मिल्क पाउडर डाल देती हूँ क्योंकि ये पोर्शन थोड़ा सा हमको हार्ड चाहिए, वो वाला मैंने एकदम सॉफ्ट बनाया है जैसे माखन होता है। अब इसमें से भी हमें तीन भाग निकाल देने हैं छोटे छोटे से इस तरह से। ये देखिए आप तीन भाग निकाल दीजिए और बचे हुए बड़े भाग में डाल देना है हमें कलर। थोड़ा सा मैंने लिया है यहाँ पर रेड फूड कलर। आप ये काम चुकंदर के रस से भी कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना, जिस चीज़ को हम पकाते नहीं हैं उसमें चुकंदर का फ्लेवर आता है, तो मैंने कलर का यूज़ किया है। अब इसको रख दिया है मैंने फ्रीज़ में और फिर तीन भाग ले लिए हैं जो थे हमारे। तो एक में डाल देती हूँ मैं यहाँ पर येलो फूड कलर और एक में डाल देती हूँ ग्रीन फूड कलर। और अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे। हाथों पर थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा क्योंकि बहुत ही ये सॉफ्ट है। अच्छे से साफ़ कर लिया है पहले हाथों को और फिर येलो फूड कलर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो तीनों भाग हमारे तैयार हो गए हैं। एक को हम वाइट ही रहने देंगे। इसमें क्या होना है, मिश्री मिला दी है तो जैसे जैसे उसको मिक्स कर रहे हैं ना अपना पानी छोड़ रही है, तो ये बहुत सॉफ्ट है, तो माउथ मेल्टिंग मिठाई बनेगी फ्रेंड्स। आप चाहें ना तो इनको फ्रीज़ में रख दीजिए ताकि थोड़ा सा ये हार्ड हो जाए। मैंने ये भी फ्रीज़ में रख दिए थे। और अच्छे से फिर से इनके गोले बना लीजिए इस तरह से आकार देते हुए। अब जो हमारा ये रेड पार्ट था इसके हम तीन भाग कर लेते हैं, बराबर तीन भाग कर लीजिए इनके इस तरह से। और फिर हथेली पे लेकर थोड़ा सा फैला लीजिए। आप चाहें तो हथेली पर थोड़ा सा घी का हाथ लगा सकते हैं।
मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है हथेलियों के ऊपर ताकि ये हाथों पर बिल्कुल ना चिपके, और हाथों पर ऐसे फैला लीजिए इनको और फिर एक वाइट पार्ट उठाकर इसके बीच में रख दीजिए बिल्कुल माखन की तरह, ताकि जब इनको हम कट करेंगे ना तो ऐसा लगेगा बिल्कुल अंदर माखन भरा हुआ है। और खाने में ये इतनी टेस्टी मिठाई बनी है ना फ्रेंड्स, ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। अपने हाथों से बनी हुई है, शुद्ध मिठाई है बिल्कुल घर में, तो बहुत अच्छी लगने वाली है। तो देखिए मैंने ये गोला बना के तैयार कर लिया है। तीनों गोले मैं इसी तरह से बनाकर तैयार कर लूँगी। और अगर आप चाहें पनीर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कोकोनट पाउडर का यूज़ कर सकते हैं, पर उसका प्रोसेस थोड़ा सा अलग है। आप मुझे अगर कमेंट करेंगे मैं आपको बताऊंगी आपको वो कैसे बनानी है। तो देखिए अब मैंने एक चम्मच ले ली है इस तरह से और हल्का सा प्रेस कर देते हैं तो बिल्कुल गोल आकार आ जाएगा बीच में। फिर हाथों से ही करना होगा आपको सारा काम। एक बार थोड़ा सा इस तरह से आप प्रेस कर दीजिए। तो मैंने ऐसे प्रेस कर दिया है इसको। अब हम क्या करेंगे, उंगली से थोड़ा सा इस जो हमने ये बनाया है छेद, इसको थोड़ा सा गहरा करेंगे क्योंकि हमको इसमें माखन के गोले रखने हैं। ऐसे हल्का सा दबा दीजिए और हाथों और उंगलियों की सहायता से, अंगूठे और उंगली की सहायता से थोड़ा थोड़ा इसको ऊपर उठा दीजिए, आकार दे दीजिए बिल्कुल मटकी का जैसे मुंह होता है ना उस तरह से थोड़ा धीरे धीरे चारों तरफ से उंगलियों से थोड़ा सा दबा दीजिए। हल्का सा इसको मटकी का आकार देना है हमें। और बहुत ही सॉफ्ट मिठाई है तो बहुत आराम से ये काम धीरे धीरे कीजिएगा आप, और चाहें तो इसको बीच बीच में आप फ्रीज़ में रखते जाइएगा। और फिर मैंने एक टूथपिक ले ली है, ऊपर मुंह पर थोड़ी सी डिज़ाइन बना देते हैं ऐसे, तो देखने में अच्छी लगेगी वो। आप चाहें तो उंगलियों से भी थोड़ा सा इनको मोड़ सकते हैं। और फिर नीचे की तरफ भी आप थोड़ा सा टूथपिक से इस तरह से डिज़ाइन दे दीजिए तो देखने में अच्छी लगेगी बहुत। तो बस घुमा फिरा के चारों तरफ से ऐसे हम डिज़ाइन दे देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, देखिए कितनी प्यारी लग रही है। तो बस तीनों मटकियाँ मैं इसी तरह से बना के रख लूँगी। तो लीजिए तीनों मटकियाँ हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने येलो कलर का बनाया था पार्ट एक और एक ग्रीन कलर का, उसके तीन भाग तोड़ लेंगे इस तरह से और फिर इनको लंबी बिल्कुल डोरी की तरह हम बेल कर तैयार कर लेंगे, क्योंकि मटकियों के गले में हमको मोटा सा एक रस्सा लटकाना होगा। कान्हा जी भाई मटकियाँ फोड़ने वाले हैं माखन मिश्री की, तो थोड़ा सा मोटा ही बना रही हूँ मैं ताकि मटकियाँ बिल्कुल भी नीचे ना गिरे कान्हा जी की। और देखिए मैंने तीनों इस तरह से बना लिए हैं। अब इनको इस तरह से आपस में दोनों को लपेट लीजिए ताकि दोनों में अच्छा सा कलर आ जाए दोनों का और एक रस्सी बन के तैयार हो जाए। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, हाथ लगाते ही ये टूटने लगती है। आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें मिल्क पाउडर ऐड करके फिर बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, मेरी आवाज़ पर मत जाइएगा, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है। और अब ये डोरियाँ लेके बहुत ही हल्के हाथों से चारों तरफ लगा दीजिए इस तरह और मटकियों को सजा दीजिए। तो देखिए डबल कलर में ये बहुत ही सुंदर लग रही है। आप चाहें तो एक कलर में भी डाल सकते हैं, किसी में ग्रीन कलर डाल दीजिए, किसी में येलो कलर। और ऐसे मैंने ये सेट कर दिए अच्छे से, थोड़ा सा हाथों से चिपका दीजिए। और अब फिर टूथपिक से थोड़ा सा डिज़ाइन दे दीजिए, जैसे रस्सी के ऊपर नहीं होती है डिज़ाइन, तो बिल्कुल ऐसे लगेगी जैसे हमने इन पे रस्सियाँ बांध दी हो। देखिए ऐसे। तो ये लीजिए, तीनों मटकियाँ मैं इसी तरह से बनाकर तैयार कर लूँगी। और कितनी प्यारी लग रही है देखिए, छुटकू सी मटकी है कान्हा जी की, देखने में बहुत सुंदर लग रही है। अब थोड़ा सा पार्ट मेरे पास ये बच गया था पोर्शन, तो मैंने छोटे छोटे से इसके गोले तोड़ के रख लिए हैं। बहुत ही छोटे तोड़ने हैं आपको, तो छोटी छोटी सी गोलियां बना ली है। जो वाइट पार्ट था इनकी तीन मोटी गोलियां बना लेते हैं। बिल्कुल ऐसे लगना चाहिए जैसे माखन रखा हो मटकियों पर। तो तीन भाग मैंने ये बना लिए हैं। अब मटकी ले लीजिए अपनी और ये छोटे पार्ट है ना, इस तरह से चिपका दीजिए। चाहे तो आप चारों तरफ लगा दीजिए या एक तरफ ही मैंने तीन लगा दिए हैं इस तरह से। आप चाहे तो एक एक पार्ट चारों तरफ लगा दीजिए घुमाकर। और पेन से पीछे के हिस्से से इसको थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए तो उसमें गोला सा होता है तो ये उभर कर आएगा। और देखिए बहुत ही सुंदर लगेगा देखने में। तो बस मैंने ये इसी तरह से लगाए। अब एक छलनी ले ली है, थोड़ा सा पार्ट उसमें इस तरह से पीछे से आप दबाइए नीचे से, और ऊपर एक भुरभुरा सा निकल के आ जाएगा, जैसे रस्सियाँ नहीं होती है डोरी नीचे से फुद्दे से लटके हुए होते हैं, बस वो बनाने हैं हमें। तो नीचे की तरफ वो लगा देते हैं हम। तो मटकियों में नीचे की तरफ ये लगा देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, तीनों मटकियाँ हमारी बहुत ही बढ़िया से बनके तैयार हो गई है। अब मैं ऊपर से इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कोकोनट पाउडर। सूखा ही डालना है हमको ताकि ऐसे लगे मटकियाँ हमारी माखन से भरी हुई है। और फिर जो हमने गोलियाँ बनाई थी ना, तो क्या होता है ना, माखन थोड़ा सा सॉफ्ट होता है तो भुरभुरा सा अच्छा नहीं लगेगा इस तरह से ये सूखा सा। तो उन गोलियों को हम रब कर लेते हैं थोड़ा सा कोकोनट पाउडर में और ऊपर से वो रख देते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया सी छुटकू सी कान्हा जी के लिए माखन मिश्री की मटकियाँ बनके तैयार हो गई है। ज़रूर से बनाइएगा। मैं आपको कट करके बताऊंगी कितनी माउथ मेल्टिंग मिठाई बनी है ये। बिल्कुल आपको खाते समय ऐसे लगेगा जैसे आप माखन मिश्री खा रहे हो। बहुत टेस्टी बनती है क्योंकि हमने इसमें मिश्री का यूज़ किया है।
तो चलिए मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ, ज़रूर से बनाइएगा। पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Jai shree shyam radhe radhe. और आप लोगों को एडवांस में जन्माष्टमी की ढेरों शुभकामनाएं।